जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, मैं आपका दोस्त the guru. आज हम अब आपके लिए लेके आए हैं बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक, आज का इतिहास नाम की ये वीडियो प्रारंभ होने जा रही है। जैसे आज 18 मई है, 18 मई को क्या क्या घटनाएं घटित हुई थी, आज का दिन क्यों खास है, वो सभी आपको बताया जाएगा। 10 से 15 मिनट आप डेली समय निकाल के हमारी अवश्य वीडियो देखा करें। आज 18 मई है तो आज से 18 मई, 19 मई, 20 मई जो भी आगे समय आता जाएगा उसमें क्या क्या घटनाएं घटित हुई हैं, क्यों आज का दिन खास है, वो सब आपको बताया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की अपनी वीडियो। सबसे पहले बता दें, साल में अभी 227 दिन शेष बचे हुए हैं। तो अपना आप ऐसा लक्ष्य बनाएं, आप अपना ऐसा स्वभाव बनाएं कि आप पे कोई उंगली ना उठा सके। 18 मई की महत्वपूर्ण घटनाएं। 1848 में जर्मनी ने पहली नेशनल असेंबली का उद्घाटन हुआ था। जर्मनी में पहली नेशनल असेंबली का उद्घाटन हुआ था 1912। 18 मई 1912 को पहली भारतीय feature length film Shri Pundalik release हुई थी। 1974 राजस्थान के पोखरण में पहले भूमिगत परमाणु बम परीक्षण के साथ भारत परमाणु शक्ति संपन्न देश बना था। इस परीक्षण को स्माइलिंग बुद्धा नाम दिया गया था। बहुत ही महत्वपूर्ण ये तथ्य है, हमें याद होना चाहिए कि हमारा जो देश है वो पहली बार कब भूमिगत परमाणु बम परीक्षण के साथ परमाणु शक्ति संपन्न देश बना था, 1974। और जब 1974 को 18 मई 1974 को हमारा देश परमाणु शक्ति संपन्न देश बन गया था तो इसको एक नाम दिया गया था स्माइलिंग बुद्धा। 1991 18 मई 1991 को ब्रिटेन का पहली एस्ट्रोनॉट हेलन शर्मन ने अंतरिक्ष के लिए उड़ान भरी थी। 27 वर्षीय हेलन सोवियत सोयुज नाम की अंतरिक्ष कैप्सूल में बैठकर कजाखस्तान से रवाना हुई थी। 1950 उत्तरी अटलांटिक संधि पर हस्ताक्षर करने के एक साल बाद इसी दिन विश्व के 12 देशों ने अमेरिका और यूरोप की रक्षा के लिए एक स्थायी संगठन पर सहमति दी थी। जैसा कि हम जानते हैं, हमारा द्वितीय विश्व युद्ध कब तक चला था? 1939 से लेकर के 1944 तक चला था। तो उसमें बहुत जान माल की हानि हुई थी, जिसके कारण ये हुआ था। 1994, 18 मई 1994 को संयुक्त राष्ट्र संघ ने 1995 सहिष्णुता वर्ष के रूप में मनाने का निर्णय लिया था। गाजा पट्टी क्षेत्र के अंतिम इस्राएली सैनिक टुकड़ी हटाए जाने के साथ ही क्षेत्र पर फिलिस्तीनी स्वायत्तशासी शासन पूर्णतः लागू हो गया था। स्वायत्तशासी शासन पूर्णतः लागू हो गया था। अब आपको बता दूं, जो संयुक्त राष्ट्र संघ ने 1995 में संयुक्त राष्ट्र सहिष्णुता वर्ष के रूप में मनाने का निर्णय लिया था। गाजा पट्टी क्षेत्र के अंतिम इस्राएली सैनिक टुकड़ी हटाए जाने के साथ ही क्षेत्र पर फिलिस्तीनी स्वायत्तशासी शासन पूर्णतः लागू हो गया था। 2006, 18 मई 2006 को क्या हुआ था? नेपाल नरेश को कर के दायरे में लाया गया था। यानी जो नेपाल के नरेश यानी राजा थे, उनको राजा ही कहा जाता है, उन्हीं को अब राष्ट्रपति वगैरह चालू हो गया नेपाल में कहना, लेकिन पहले राजा की भूमिका में नेपाल आया करते थे। अभी हाल ही में 2007 कजाकिस्तान के राष्ट्रपति नूर सुल्तान नजरबायेव का कार्यकाल असीमित समय के लिए बढ़ा दिया गया। कजाकिस्तान के राष्ट्रपति हैं नूर सुल्तान नजरबायेव, इनका कार्यकाल किसी कारणवश असीमित समय के लिए बढ़ा दिया गया है। 2008 पार्श्व गायक नीतीश मुकेश को मध्य प्रदेश सरकार ने राष्ट्रीय लता मंगेशकर अलंकरण से सम्मानित किया गया है। भारतीय मूल के लेखक इंदिरा सिंह को उनकी किताब एनिमल पीपल हेतु कॉमनवेल्थ सम्मान प्रदान किया गया है। याद रख लें, इंदिरा सिंह को उनकी किताब, यानी उनकी किताब है इंदिरा सिंह एनिमल पीपल्स, उनके लिए कॉमनवेल्थ सम्मान प्रदान किया गया है। 2009 श्रीलंका की सरकार ने 25 साल से तमिल विद्रोह के साथ ही रह रही जंग के खत्म होने का ऐलान कर दिया। सेना ने देश के उत्तरी हिस्सों पर कब्जा किया। लिट्टे प्रमुख वेलुपिल्लई प्रभाकरन को मार डाला गया। 2017 हिंदी फिल्म की अभिनेत्री रीमा लागू का निधन हो गया है।
18 मई को जो जो व्यक्ति जन्मे थे उनके बारे में आप जानते हैं। 18 मई 1959 फग्गन सिंह कुलस्ते का जन्म हुआ था, जो भारतीय जनता पार्टी के संबंध राजनीतिज्ञ हैं। 1682 साहू छत्रपति शिवाजी का पौत्र तथा शंभूजी और ऐसुबाई का पुत्र का जन्म हुआ था। 1948 थावरचंद गहलोत का जन्म हुआ था। थावरचंद गहलोत का जन्म हुआ था, जो भारतीय राजनेता थे हैं, अभी हाल ही में वो जीवित हैं। 1939 सुधीर रंजन मजूमदार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के राजनीतिज्ञ थे। 1914 एम जगन्नाथन भारतीय रिजर्व बैंक के 10वें गवर्नर थे, बहुत ही महत्वपूर्ण ये है। 1933 HD Deve Gowda Bharat के 12वें प्रधानमंत्री, इनका जन्म हुआ था। 1881 रामलिंगन चेट्टियार का जन्म हुआ था। वे एक वकील, राजनीतिक और संविधान सभा के सदस्य भी थे। अब 18 मई को किन किन का निधन हुआ था उनके बारे में जानते हैं। 2017 रीमा लागू हिंदी फिल्म की शानदार अभिनेत्री थी, उनका निधन हुआ था आज ही के। 2012 जय गुरुदेव जो प्रसिद्ध धार्मिक गुरु थे, उनका भी निधन हुआ है 2012 में। 1966 पंचानन महेश्वरी का निधन हुआ है, वे भारत के सुप्रसिद्ध वनस्पति विज्ञान थे। 2017 अनिल माधव दवे का निधन हुआ, वह भारत सरकार में पर्यावरण, वन्य जलवायु एवं परिवर्तन के राज्य मंत्री थे। 18 मई के महत्वपूर्ण अवसर और उत्सव के बारे में जानेंगे। पोखरण परमाणु विस्फोट दिवस 18 मई को मनाया जाता है और संग्रहालय दिवस भी 18 मई को मनाया जाता है। तो चलिए आज की वीडियो अपनी यहीं पे समाप्त करते हैं। आज के लिए इतना ही, कल फिर हम देखते हैं वीडियो। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय भारत।